बड़ी खबर के साथ करेंगे दिली से खबर है जहां आज दोपहर करीब साड़े तीन बजे चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फरेंस है और उत्तर पदेश की दस विधान सबा सीटों पर चुनावी तारिखों का एलान हो सकता है इसके लावा महराष्ट और जहारखंड के चुनावी तारिखों का भी एलान आज संभव है तो महराष्ट और जहारखंड का चुनावी दंगल शुरू होगा महराष्ट में शिवजेना शिंदेगुट और बीजेपी की सरकार है और हरियाना और जम्मू कश्मीर के बाद अब अब महराष्ट और जहारखंड में भी चुनावी तारिखों का भी आज एलान हो सकता है चुकी जम्मू कश्मीर और हरियाना में चुनाव हो चुका है अब महराष्ट और जहारखंड की बारी लेकिन उसके साथ-साथ उस्तर प्रदेश की दसविधान सभा सीटे जहाँ और राजनितिक दल तो अपनी अपनी तैयारियों में जुटे ही है चाहिए समाजवादी पार्टी हो, भारती जन्सा पार्टी हो उत्तर प्रदेश की इन दस सीटों पर भी एक तरीके से जीतोर मेहनत राजनितिक पार्टियां कर रहे हैं दस की दस सीटों को एक perception बनाया जाए एक message दिया जाए विधान सवा चुनाव से पहले कि हवा का रुख क्या है तो आज साड़ी तीन बजे चुनाव आयोग की press conference है और संभावना ये के उत्तर प्रदेश की भी जो दस विधान सवा सीटें जिसके उप चुनाव होना है महाराष्ट और जार्खन में विधान सवा चुनाव है उसकी तारीखों का एलान भी आज होगा साड़ी तीन बजे चुनाव आयोग की press conference और उसमें तारीख स्टै हो जाएगी के महाराष्ट में कब चुनाव है कितने चरण का चुनाव है जार्खन में कब चुनाव है उत्तर प्रदेश की दस विधान सवा सीटें वो तारीख भी आज सामने आ जाएग हरियाना और जम्मू कश्मीर के बाद अब महाराष्ट और जार्खन में चुनाव की तारीख का एलान होगा आज दोपहर साड़ी तीन बजे चुनाव आयोग की press conference है उसके सब की नजर चुकि तारीख का एलान होगा जार्खन में चुनाव कब है कितने चरण में होगा महार प्रदेश की दस विधान सबा सीटेश को उप्चुनाव उसका एलान भी आज हो सकता है तो आज चुनाव की तारीखों के एलान की संभावना दोपहर साड़ी तीन बजे चुनाव आयोग की press conference और इसमें तै हो जाएगा कि महाराष्ट में चुनाव कब है कितने चर्णों में है जारखन में कब है कितने चर्णों का है और यूपी की दस सीटों का विधान सबा चुनाव वो किस तारीख में होंगे आज तस्वीर साफ हो जाएगी चुकि इसका इंतजार पिछले कई दिनों से किया जा रहा है और इसको लेकर राजनितिक पार्टियों की अपनी अलग तैयारी है और दिल्ली से प्यूश अमारी संबादा था इस पे जाधा जानकारी के साथ प्यूश आज चुनाव आयो की प्रेस कॉन्फरेंस है महाराष्ट जारखन और उत्तर प्रदेश की दस सीटों पे आज पूरी संभावना तारीखों का इलान हो जाएग बिल्कुल अगर हम बात करें तो चाहें महाराष्ट की बात करें या जारखन की बात करें दोनों ही जगों पर विधान सभा के चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में कई दिनों से कयास लगाय जा रहे थे कि आखिर चुनाव आयो कब इसकी जानकारी देगा यानि की चुनाव के तारीकों का ऐलान करेंगा ऐसे में चुनाव आयो की ओर से आज अधिकारिक रूप से ये बताया गया है कि दिल्लिस जो बिग्यान बहुन है वहाँ पर साड़े तीन बजे के करीब में ये प्रेस कॉनफेंस सुरू होगी और इस प्रेस कॉनफेंस में बकाइदा चाहें जारखंड की बात करें या फिर महराश की बात करें दोनों ही जगों के चुनाव की तारीक का जो एलान है वो चुनाव आयो की ओर से किया जाएगा इसके अलावा अगर हम बात करें तो जैसे ही तारीकों का एलान होगा निशित रूप से अचार सहीता भी लग जाएंगी इ इस बात की जानकारी देगा कि दोनों ही राज्यों में अभी वर्तमान में कितने ओटर्स हैं, कितने युवा ओटर्स हैं, कितने महिला ओटर्स हैं, कितने वरिष्ट ओटर्स हैं, इसके अलावा दिव्यांग कितने ओटर्स हैं और चुनावा योग की ओर से क्या कोछ तैयारी की गई है कि इस चुनाव को सकुसल कराया जा सके इस के साथ अगर हम बाद करें तो चुनाव यूग की और से ये भी जानकारी दी जाएगी कि नमांकल की तारीख कब है नमांकल वापस कई प्रत्यास से लेते हैं उसकी तारीख कब है और कब जो है वोटिंग का डेट है इसके अलावा कब जो है वो नतीज ही आएंगे सबकी निगाहे इस बात पर पिटी की हुई है कि क्या चुनाव आयो की ओर से उन 49 सीटों के तारीक का भी एलान किया जाता है उपचुनाव के गरम बात करें क्योंकि देश भर में इसी विधान सभा की सीटे हैं जहां पर उपचुनाव होने वाले हैं तीन लोग सभा की सीटे हैं जहां पर उपचुनाव होने वाले हैं और उत्तरप्रदेश के लिहाज से बात करें तो दस उत्तरप्रदेश की जो विधान सभा की सीटे हैं वहां पर उपचुनाव होने ह हाला कि अधिकारिक रूप से तो जानकारी ये दी गई है कि जारखंड और महराष्ट को लेकर विधानसभा चुनाओ को लेकर कहीने कहीं जो तारीक है उसकी गोश्टा की जाएगी लेकिन आमतोर पर देखा गया है कि जब बड़े राज्यों की चुनाओ की तारीक की गोश्टा होती है और उप्चुनाओ होने वाले होते हैं तो कहीने कही चुनाओ वायोग की ओर से भी कोशिस की जाती है कि लगें हा तो चुनाओ भी करा दिये जाए जो कि पिछली बार आपने देखा होगा कि जब चुनावायोग ने प्रेस कॉन्फिंस किया था और खास्तोर पर हरियाना जम्मु कश्मिर चुनाव के तारीखों का एलान चुनावायोग ने किया था तब उस दोरान उपचुनाओ के बारी में भी चुनाओ वायोग की ओर से जिक्र किया गया था और उन्हें कहा था कि अभी हम इस्तिती देख रहे हैं कई जगों पर मौसम भी अनुकूल नहीं है और हम कोसिस करेंगे कि एक साथी जहां जहां भी उपचुनाओ है उसको हम करा स के और कहिने कहीं साल के आखरी में उपचुनाओ करने का एक तरीके से इशारा जो है वो चुनाओ वायोग ने किया था तो ऐसे में कयास लगाया जा रहे हैं कि उत्तरप्रदेश के लिहाज से भी आज महत्वण दिन है और चुनाओ वायोग की ओर से उत्तरप्रदेश के उ चुनावी प्रक्रियां है उसमें चुनाव आयोग जुट जाएगा चुकि चुनाव आयोग के तमाम जो अधिकारी है वो जारखंड भी गए हुए थे महराश्ट भी गए हुए थे और बकाइदा हालातों का भी जायजा लिया गया था सबसे बड़ी बात है कि सबकी निगाहे इस बात पर टिकी हुई है कि महराश्ट में हो या फिर जारखंड में हो जो चुनाव है वो कितने चरण में कराये जाते हैं और जो तारीक है चुनाव की वो कब आती है हाला कि ये भी जानकारी मिल रही है получится के हवाले से इस साल के आखरी में यानि कि नुमबर दिसंबर के बीच में ही ये चुनाव जो है कराये थे या फिर जो असमर्थ लोग थे जो पोलिंग बूत तक नहीं आ सकते थे उनके लिए बकायदा जो अधिकारी है जो पोलिंग अफसर है वो जाते थे वहां पर कहींने कहीं उनके मतदान को कराते थे तो ऐसी तमाम जो प्रक्रियाएं हैं उसके बारे में भी चुनावायोग जो है वो कहींने कहीं जानकारी देगा लेकिन सबसे बड़ी बात है कि महराश्ट और जारखंड के अगरम बात करें तो निश्यत रूप से आज उस चीज से परदा हट जाएगा कि आखिर जो चुनाव है वो कब होंगे और दस सीपे उप्तर प्रदेश की विधानसवा पर जो चुनाव होना है उसका एलान भी हो सकता है